हेलो एवरीवन, एक बार फिर स्वागत है आप सबका आपके अपनी चैनल लिब्रो Light पर। लास्ट कुछ वीडियोस में हमने ddc के बेसिक्स कवर किए थे। आज हम जानेंगे कि किस तरीके से नंबर्स को बनाया जाता है, ठीक है। और हम शुरू करेंगे टेबल नंबर वन से, जो कि होती है हमारी स्टैंडर्ड सब डिवीज़न की टेबल, और यह है उसका पहला पार्ट। तो नंबर बनाने से पहले हम कुछ बातें जान लेते हैं कि जब भी आप नंबर बनाएंगे तो सबसे पहले आपका काम होगा कि आप अपने टाइटल की मेन क्लास पता करें। वो मेन क्लास आपको पता लगानी है फर्स्ट समरी से, जिसमें दी गई है टेन मेन क्लासेस, जो शुरू होती है जीरो जीरो जनरल से, वो ख़त्म होती है nine zero zero general geography and history पर। सपोज जो आपका क्वेश्चन है वो है पॉलिटिकल राइट्स का, तो पॉलिटिकल राइट्स की जो मेन क्लास है वो है three zero zero social science, ठीक है। तो यहाँ हमें पता लग गया कि हमारा जो नंबर स्टार्ट होगा वो थ्री से होगा। दूसरा पॉइंट है हमारा कि जब भी हम अपनी मेन क्लास को फाइंड आउट करने जाएंगे या उस टर्म को फाइंड आउट करने जाएंगे तो उसके दो तरीके हैं। या तो आप रिलेटिव इंडेक्स में जाकर डायरेक्ट अपना नंबर ले लीजिए, या फिर समरीज की हेल्प से शेड्यूल में जाकर अपना नंबर ले लीजिए। थर्ड पॉइंट है हमारा कि अगर आपके टाइटल में कोई ऐसा टर्म है जो रिलेट करता है टेबल से, तो उसको फाइंड आउट करने के भी दो तरीके हैं, रिलेटिव इंडेक्स या फिर टेबल खुद। या तो आप रिलेटिव इंडेक्स में जाकर अपना नंबर ले सकते हैं या फिर टेबल में जाकर अपना नंबर ले सकते हैं। तो जैसे कि हम टेबल नंबर वन कवर करने वाले हैं, इसलिए मैंने यहाँ लिखा हुआ है टेबल नंबर वन। लेकिन अगर आपके टाइटल में किसी और टेबल से कोई नंबर है तो आप उस टेबल में जाके वो नंबर ले सकते हैं। फोर्थ पॉइंट है कि जब भी आप कोई नंबर लेंगे और आपको टेबल के नंबर को मेन क्लास के साथ ऐड करना होगा तो आपको उसके लिए इंस्ट्रक्शंस फॉलो करनी होगी, और वो इंस्ट्रक्शंस दी जाती हैं शेड्यूल में मेन क्लास के अंदर। एंड लास्ट में उस इंस्ट्रक्शन को फॉलो करते हुए आप अपना नंबर बनाएंगे। तो यहाँ लिए हुए हैं मैंने कुछ टाइटल्स, जैसे कि research and library classification, correspondence courses on biology, a journal on Buddhism, serial publication on sacred books, history of astrology and pictures in botany. तो हम शुरू करेंगे रिसर्च इन library classification से। तो यहाँ हमारे पास दो शब्द हैं, एक है रिसर्च और दूसरा है लाइब्रेरी क्लासिफिकेशन। इसमें से या तो हमारी मेन क्लास library classification होगी या फिर रिसर्च। तो आप ये देखिए कि जो रिसर्च है वो तो किसी भी सब्जेक्ट में की जा सकती है, लेकिन यहाँ मेंशन किया गया है जो क्लासिफिकेशन है वो लाइब्रेरी का पार्ट है। तो हम यहाँ मेन क्लास लेंगे library classification को।
और इसे लेके हम जाएंगे रिलेटिव इंडेक्स में। तो जब भी हमारे पास कोई ऐसा टर्म हो जिसमें दो शब्द दिए गए हैं, जैसे हमने इलेक्शन लॉ पढ़ा है, पॉलिटिकल राइट्स पढ़ा है, उसी प्रकार से यहाँ दिया हुआ है लाइब्रेरी क्लासिफिकेशन। तो हम या तो लाइब्रेरी में क्लासिफिकेशन देखेंगे या फिर क्लासिफिकेशन में लाइब्रेरी। तो हम शुरू करेंगे लाइब्रेरी में क्लासिफिकेशन से। ये देखिए, ये हमारी एल सीरीज और यहाँ लिखा हुआ है लाइब्रेरी। आप थोड़ा नीचे जाएंगे तो यहाँ आपको कैटलॉग मिल जाएगा, कलेक्शंस मिल जाएगा, लेकिन यहाँ क्लासिफिकेशन नहीं है। लेकिन यहाँ लाइब्रेरी साइंस के अंदर आपको मिलेगा क्लासिफिकेशन, लेकिन आप क्लासिफिकेशन का ये वाला नंबर नहीं ले सकते क्योंकि यह सब क्लास है लाइब्रेरी साइंस की। तो लाइब्रेरी में क्लासिफिकेशन नहीं है, इसलिए अब हम जाएंगे क्लासिफिकेशन की क्लास में और वहाँ जाके देखेंगे लाइब्रेरी। ये देखिए, ये है क्लासिफिकेशन और उसके अंदर दिया गया है लाइब्रेरी ऑपरेशंस, ठीक है। तो हमारा लाइब्रेरी क्लासिफिकेशन का नंबर हो जाएगा zero two five dot four two. तो क्लासिफिकेशन लाइब्रेरी का एक ऑपरेशन है, ठीक है, इसलिए हम क्लासिफिकेशन में लाइब्रेरी ऑपरेशन का नंबर लेंगे और उसका नंबर है zero two five dot four two. आगे हम देखेंगे रिसर्च का नंबर, और यहाँ आप देखेंगे स्पेसिफिक सब्जेक्ट के आगे लिखा हुआ है एस एस और वहाँ लिखा हुआ है जीरो सिक्स एट फाइव, लेकिन हम रिसर्च का ये वाला नंबर नहीं ले सकते क्योंकि ये सब क्लास है डेवलपमेंट के अंदर चली आ रही क्लासेस की। हमें वो वाला एस एस का नंबर लेना है जो डायरेक्टली सब क्लास है रिसर्च की। आप यहाँ आएंगे तो आपको मिल जाएगा एस एस का नंबर जो लिखा हुआ है जीरो सेवन टू, ठीक है। अब हमें क्या करना है कि टेबल के नंबर को मेन क्लास के साथ ऐड करने के लिए पढ़नी होगी इंस्ट्रक्शंस जो दी जाती है शेड्यूल में मेन क्लास के अंदर, और हमारी मेन क्लास है zero two five dot four two. तो अब हम जाएंगे शेड्यूल में। ये देखिए, ये हमारी जीरो टू फाइव की क्लास और उसमें यहाँ डॉट फोर लिखा हुआ है जो कि है सब्जेक्ट एनालिसिस एंड कंट्रोल की क्लास, ठीक है। और उसमें डॉट फोर टू पर आप देखेंगे क्लासिफिकेशन, ठीक है। तो ये तो कंफर्म हो गया है कि हमारा क्लासिफिकेशन का नंबर हो गया zero two five dot four two. अब बात करिए उसको ऐड करने की, तो यहाँ आपको ऐसा कोई इंस्ट्रक्शन तो देखने के लिए नहीं मिल रहा है, ना ही यहाँ दिया गया है, लेकिन आप यहाँ कुछ एग्जाम्पल्स देखेंगे जो कि दिए गए हैं टेबल नंबर वन से, जिसमें है पहला मिसलेनी, ठीक है। यहाँ क्या किया गया कि मिसलेनी का जो नंबर होता है वो होता है जीरो टू और उसको डायरेक्टली ऐड कर दिया गया है फोर में, ठीक है। उसी प्रकार से टेक्निक्स का जो नंबर है जीरो टू एट उसे भी ऐड कर दिया गया है डायरेक्टली फोर में। तो इसी प्रकार से जो हमारा नंबर है रिसर्च का जो कि लिया गया है टेबल नंबर वन से जीरो सेवन टू, उस उसे हम डायरेक्टली ऐड कर देंगे zero two five dot four two में, ठीक है।
लाइब्रेरी इंफॉर्मेशन साइंस का नंबर ज़ीरो टू ज़ीरो, उसमें लाइब्रेरी क्लासिफिकेशन का नंबर है zero two five dot four two और रिसर्च जो कि लिया गया है टेबल नंबर वन से उसका नंबर है ज़ीरो सेवन टू, ठीक है। तो ये हमारा main class zero two five dot four two और उसमें हमने ऐड कर दिया ज़ीरो सेवन टू, तो हमारा जो नंबर है वो हो गया zero two five dot four two zero seven two, ठीक है। यहाँ हमने स्टार्टिंग के तीन डिजिट्स के बाद लगाया है एक डॉट और उसके बाद तीन डिजिट्स के बाद दिया है एक गैप। नंबर को लिखने का यही तरीका होता है। नेक्स्ट है हमारा कॉरेस्पॉन्डेंस कोर्सेज ऑन बायोलॉजी। ये देखिए, ये है बायोलॉजी, उसका नंबर दिया गया है फाइव सेवन फोर, ठीक है। तो हमारा मेन क्लास का नंबर हो जाएगा फाइव सेवन फोर और इसमें हमें ऐड करना है कॉरेस्पॉन्डेंस कोर्सेज। ये देखिए, यहाँ लिखा हुआ है कॉरेस्पॉन्डेंस और उसमें कोर्सेज के अंदर स्पेसिफिक सब्जेक्ट का नंबर दिया गया है ज़ीरो सेवन वन फाइव फोर, ठीक है। अब इसे ऐड करने के लिए हम जाएंगे शेड्यूल में। तो ये देखिए, ये है फाइव सेवन फोर और यहाँ दिया गया है philosophy and theory, miscellany, techniques, study and teaching, research, historical and geographical treatment. तो ये सारे जो कॉन्सेप्ट्स हैं ये लिए गए हैं टेबल नंबर वन से। और अगर आप इनके नंबर देखेंगे तो आपको देखने के लिए मिलेगा dot zero one, dot zero two, dot zero two eight, dot zero seven, ठीक है। तो यहाँ क्या किया गया कि ये जो नंबर है टेबल नंबर वन से इन्हें डायरेक्टली ऐड कर दिया गया फाइव सेवन फोर में, ठीक है। तो इसी प्रकार से हम अपना जो नंबर है कॉरेस्पॉन्डेंस कोर्सेज का उसे ऐड कर देंगे बायोलॉजी में, राइट। तो ये हमारा title correspondence courses on biology. Biology का नंबर है फाइव सेवन फोर, कॉरेस्पॉन्डेंस कोर्सेज का नंबर टेबल वन से है ज़ीरो सेवन वन फाइव फोर और इसे जब हमने ऐड किया तो हमारा नंबर हो गया five seven four dot zero seven one five four, ठीक है। स्टार्टिंग के तीन डिजिट के बाद डॉट है, उसके बाद गैप दिया गया है, तो ये नंबर हमारा हो गया कॉरेस्पॉन्डेंस कोर्सेज ऑन बायोलॉजी का। नेक्स्ट हमारा अ जर्नल ऑन बुद्धिज़्म। तो अभी तक जो हमने नंबर फाइंड आउट किए वो किए रिलेटिव इंडेक्स की हेल्प से। अब हम नंबर बनाएंगे अपना समरीज की हेल्प से, ठीक है। तो इसमें हमारा सीधा सीधा मेन क्लास है बुद्धिज़्म और इसे हम देखेंगे समरी में। ये देखिए, ये हमारी फर्स्ट समरी जिसमें दी गई है टेन मेन क्लासेस और हमारा बुद्धिज़्म है एक रिलीजन जिसका नंबर है टू जीरो जीरो, तो इसे हम देखेंगे आगे सेकंड समरी में। ये देखिए, ये दिया गया है रिलीजन टू जीरो जीरो और उसमें टू वन जीरो से लेकर टू एट जीरो तक जो नंबर दिए गए हैं वो रिलेटेड हैं क्रिश्चियनिटी से, लेकिन टू नाइन जीरो पर आप देखेंगे अदर एंड कंपेरेटिव रिलीजन्स, तो हम जाएंगे टू नाइन जीरो को लेकर थर्ड समरी में। ये हमारा टू नाइन जीरो और यहाँ लिखा हुआ है two nine four religions of Indic origin, ठीक है। तो हमारा जो बुद्धिज़्म है वो है इंडिक ओरिजिन का रिलीजन, तो इसलिए हम जाएंगे टू नाइन फोर को लेकर शेड्यूल में।
ये देखिए, ये हमारा टू नाइन फोर और यहाँ लिखा हुआ है रिलीजन्स ऑफ इंडिक ओरिजिन, ठीक है, और यहाँ दिया गया है बुद्धिज़्म, तो हमारा बुद्धिज़्म का नंबर हो जाएगा टू नाइन फोर डॉट थ्री और इसमें हमें ऐड करना है जर्नल का नंबर जो हमें लेना है टेबल नंबर वन से। तो ये देखिए, ये हमारी टेबल नंबर वन और ये है उसकी फर्स्ट समरी और यहाँ जीरो फाइव पर लिखा हुआ है सीरियल पब्लिकेशन। तो चाहे आप जर्नल का नंबर लीजिए या फिर सीरियल का नंबर, आपको नंबर लेना होगा जीरो फाइव, ठीक है। तो हमारा सीरियल पब्लिकेशन या फिर जर्नल का नंबर हो जाएगा जीरो फाइव, ठीक है। अब इसे हम ऐड करेंगे शेड्यूल में जाकर। ये हमारा टू नाइन फोर और यहाँ दिया है Buddhism two nine four dot three में, लेकिन यहाँ ना तो कोई इंस्ट्रक्शन दी गई है और ना ही टेबल नंबर वन से कोई एग्जाम्पल दिया गया है। जब भी ऐसी कोई सिचुएशन हो तब भी हम अपना जो नंबर होता है उसे डायरेक्टली ऐड करते हैं। तो हमने जर्नल का नंबर फाइंड आउट कर लिया है और बुद्धिज़्म का नंबर भी। तो हमारा बुद्धिज़्म का नंबर है टू नाइन फोर डॉट थ्री और जर्नल का नंबर है जीरो फाइव, ठीक है। आगे जब हम इन्हें जोड़ेंगे तो हम इन्हें डायरेक्ट ऐड कर देंगे तो हमारा नंबर हो जाएगा two nine four dot three zero five, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा serial publication on sacred music और इसे हम देखेंगे समरी में। ये है हमारी फर्स्ट समरी और हमारा म्यूज़िक होता है दी आर्ट्स का पार्ट। इसे लेके हम जाएंगे सेकंड समरी में। ये हमारी सेकंड समरी और यहाँ सेवन एट जीरो पर दिया गया है म्यूज़िक। इसे आगे हम देखेंगे थर्ड समरी में। ये देखिए, ये हमारा म्यूज़िक और यहाँ सेवन एट थ्री पर दिया गया है सेक्रेड म्यूज़िक, ठीक है। तो हमारा सेक्रेड म्यूज़िक का नंबर हो जाएगा सेवन एट थ्री और इसमें हमें जोड़ना है सीरियल पब्लिकेशन। लास्ट क्वेश्चन में हमने जर्नल का नंबर लिया था और जर्नल और सीरियल दोनों एक ही चीज़ है, इसलिए सीरियल पब्लिकेशन का नंबर हो जाएगा जीरो फाइव। जीरो फाइव को अब हम ऐड करेंगे सेवन एट थ्री में और उसके लिए जाएंगे शेड्यूल में और देखेंगे इंस्ट्रक्शंस। ये देखिए, ये है सेवन एट थ्री और यहाँ दिया गया है सेक्रेड म्यूज़िक और यहाँ आप देखेंगे कि सेक्रेड म्यूज़िक के अंदर टेबल नंबर वन के लिए कोई भी इंस्ट्रक्शंस नहीं दी गई है, लेकिन यहाँ लिखा हुआ है डॉट जीरो वन और वहाँ है नंबर फिलोसफी एंड थ्योरी का, ठीक है। आगे हम देखेंगे तो आपको जीरो टू पर मिसलेनी का नंबर भी दिखाई देगा। ये एग्जाम्पल्स हैं टेबल नंबर वन से, इसी के अकॉर्डिंग हम अपना नंबर ऐड कर देंगे सेवन एट थ्री में तो हमारा नंबर हो जाएगा seven eight three dot zero five. तो ये हमारा title serial publication on sacred music. Sacred music का नंबर हमने लिया seven eight three, serial publication का नंबर है जीरो फाइव। आगे हमने इन्हें ऐड किया सेवन एट थ्री में जीरो फाइव को, तो हमारा नंबर बना seven eight three dot zero five, ठीक है। तो हमारा serial publication on sacred music का नंबर हो जाएगा seven eight three dot zero five. Next है हमारा हिस्ट्री ऑफ एस्ट्रोलॉजी। तो यहाँ हमारी मेन क्लास हो जाएगी एस्ट्रोलॉजी की और इसे हम देखेंगे समरी में। ये देखिए, ये हमारी फर्स्ट समरी और यहाँ वन जीरो जीरो पर दिया गया है फिलोसफी एंड रिलेटेड डिसिप्लिन, ठीक है। तो हमारा जो एस्ट्रोलॉजी है वो जुड़ा हुआ है फिलोसफी से, इसलिए हम देखेंगे इसकी सेकंड समरी। ये हमारी वन जीरो जीरो की सेकंड समरी और यहाँ वन थ्री जीरो पर दिया गया है पैरानॉर्मल फिनोमेना एंड आर्ट्स, ठीक है। तो अगर आपको नहीं मालूम है एस्ट्रोलॉजी किसका पार्ट होता है तो आप रिलेटिव इंडेक्स की हेल्प ले सकते हैं। अब हम जाएंगे वन थ्री जीरो को लेकर नेक्स्ट समरी में, जो कि हमारी थर्ड समरी। ये देखिए, ये हमारी थर्ड समरी और यहाँ वन थ्री थ्री पर दिया गया है पैरासाइकोलॉजी, ठीक है। इसे अब हम देखेंगे शेड्यूल में। ये देखिए, ये है वन थ्री थ्री और यहाँ दी गई है उसकी फर्स्ट समरी, ठीक है। और यहाँ डॉट फाइव पर आप देखेंगे एस्ट्रोलॉजी। तो अब हम जाएंगे डॉट फाइव में। यहाँ दिया गया है डॉट फाइव एस्ट्रोलॉजी और यहाँ आप देखेंगे कि एस्ट्रोलॉजी के अंदर कोई भी इंस्ट्रक्शंस नहीं दी गई है टेबल नंबर वन से रिलेटेड। अब हमें लेना है हिस्ट्री का नंबर टेबल नंबर वन से। ये हमारी टेबल नंबर वन और यहाँ दी गई है उसकी फर्स्ट समरी और यहाँ आप देखेंगे जीरो एट पर लिखा हुआ है history and description of subject among groups of person, ठीक है। तो ये नंबर हम नहीं ले सकते, हमारा हिस्ट्री का नंबर हो जाएगा जीरो नाइन। हमारी मेन क्लास है वन थ्री थ्री डॉट फाइव, उसमें हमें ऐड करना है अब जीरो नाइन। तो जैसे कि हमने देखा शेड्यूल में हमारी मेन क्लास के अंदर कोई इंस्ट्रक्शंस नहीं दी गई है, इसलिए हम जीरो नाइन को डायरेक्ट ऐड कर देंगे और हमारा नंबर हो जाएगा one three three dot five zero nine. तो ये है हमारा एस्ट्रोलॉजी का number one three three dot five और यहाँ हिस्ट्री का नंबर दिया गया है जीरो नाइन। जब हम इन दोनों को ऐड करेंगे तो हमारा नंबर बन जाएगा one three three dot five zero nine, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा पिक्चर्स इन बॉटनी और हमारे बॉटनी हो जाएगी मेन क्लास, इसे हम देखेंगे फर्स्ट समरी में। ये हमारी फर्स्ट समरी और जैसे कि आप सबको मालूम होगा बॉटनी होता है हमारा प्योर साइंस का पार्ट, तो हमारी मेन क्लास हो जाएगी फाइव जीरो जीरो और इसे लेके हम जाएंगे सेकंड समरी में।
ये देखिए, ये हमारी सेकंड समरी और यहाँ 500 प्योर साइंस के अंदर 580 पर दिया गया है बॉटनिकल साइंसेस, ठीक है। तो हम 580 को लेकर जाएंगे थर्ड समरी में। ये 580 बॉटनिकल साइंस और 581 दिया गया है उसमें बॉटनी का नंबर। तो हमारा बॉटनी का नंबर हो गया 581। इसमें हमें ऐड करना है पिक्चर्स, जो हमें लेना है टेबल नंबर 1 से। तो ये है हमारी फर्स्ट टेबल की फर्स्ट समरी और यहाँ जीरो टू पर दिया गया है मिसलेनी, ठीक है। तो हम देखेंगे जीरो टू में, ये देखिए ये है जीरो टू मिसलेनी का नंबर और इसके अंदर जीरो टू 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 में दिया गया है पिक्चर्स का नंबर, ठीक है। तो हमारा पिक्चर्स का नंबर हो जाएगा जीरो टू टू टू। इसे हमें ऐड करना है 581 में और इसलिए हमें 581 को लेके जाना होगा शेड्यूल में। ये देखिए 581 पर दिया गया है बॉटनी का नंबर और उसमें कोई भी इंस्ट्रक्शंस नहीं दी गई है टेबल नंबर 1 से रिलेटेड, लेकिन कुछ एग्जांपल्स दिए गए हैं जो कि हमारे टेबल नंबर 1 में होते हैं, जैसे कि zero two eight dot zero seven dot zero seven two dot seven two four dot zero seven four, ठीक है। तो इसी प्रकार से हम अपना नंबर ऐड करेंगे 581 में टेबल नंबर 1 का और हमारा नंबर हो जाएगा five eight one dot zero two two two, ठीक है। ये देखिए ये हमारा टाइटल पिक्चर्स इन बॉटनी और बॉटनी का नंबर दिया गया 581, पिक्चर्स का नंबर है जीरो टू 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 और जब हमने इन दोनों को ऐड किया तो हमारा नंबर हो गया five eight one dot zero two two two, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही, बाकी हम सीखेंगे नेक्स्ट वीडियो में। आज जो मैंने टाइटल्स लिए थे उनमें हमने जो नंबर सेट किए हैं वो वैसे नंबर हैं जिनमें इंस्ट्रक्शंस नहीं दी गई हैं, जो एग्जाम्पल्स के थ्रू ऐड किए गए हैं या फिर बिना इंस्ट्रक्शंस के ऐड किए गए हैं, ठीक है। नेक्स्ट वीडियोस में हम सीखेंगे किस तरीके से हम इंस्ट्रक्शंस को फॉलो करते हैं। आज हमने सीखा कि किस तरीके से समरीज और रिलेटिव इंडेक्स की हेल्प से नंबर को फाइंड आउट किया जाता है और टेबल के नंबर से ऐड किया जाता है, ठीक है। वीडियो देखने के लिए thank you. अपने फीडबैक्स देना मत भूलिएगा। खुश रहिए, हंसते रहिए और पढ़ते रहिए।